हाई मेरा नाम विशाल दर्लानि है मैंने अभी अभी पड़ा कि इंडिया की जीडीपी फोकास 2019-20 के लिए 5% पे आ गई है पिछले साल यह 6.8% पे थी मैंने यह भी पड़ा कि इंडिया की टैक्स केलेक्शन धाई लाख करोड रुपे कम हुई है इस बाद याने की खर्च करने के लिए गवर्मन के पास करीबन दो लाख करोड रुपे कम हुई है याने की लिकुडिटी कम याने की बिद्निस कम याने की जॉब्स कम मैं आपको यह सब इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपको सोचना जुरूरी है कि इस वक्त जो CAA NRC का जो बवाल पहला है यह क्यों हो रहा है नहते प्रोटेस्टर्स पे नहते स्टूडंस पे हमले क्यों हो रहे है कौन आपको गुमरा कर रहे है सच्ची मुद्दों से और क्यों सोचे कुछ लोग ऐसे हैं जिनको देश चलाना आए ना आए जलाना जरूरा आता है